नमस्कार दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सभी प्रदेशवासियों के लिए बहुत ही खास रहने वाली है। इसी के साथ मैं आपको बता दें, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत लॉकडाउन को लेकर जल्द ही कुछ बड़ा फैसला कर सकते हैं, क्योंकि कोरोना संक्रमण का खतरा बहुत तेजी से फैल गया है, जो कि एक सरकार के लिए गंभीर समस्या बन गया है। आपको बता दें, शिक्षा विभाग के द्वारा एक नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है और पूरे प्रदेश के द्वारा भी एक नई गाइडलाइन जल्द ही जारी की जाने वाली है, जिसमें क्या खुलेगा और क्या बंद रहेगा, आम जन को क्या करना है क्या नहीं करना है, पूरी जानकारी उसमें मिलने वाली है। दोस्तों आपको बता दें कि प्रदेश में वैक्सीनेशन की स्थिति भले ही अन्य राज्यों के मुकाबले अच्छी है, पर नए केस चिंता बढ़ा रहे हैं। नवंबर में अब तक जितने भी केस मिले हैं उसमें से तिरसठ परसेंट ऐसे हैं जो वैक्सीनेट हो चुके हैं, यानी कि उन्हें दोनों डोज लग चुकी हैं। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के सचिव वैभव गालरिया ने मुख्यमंत्री को पेश की एक रिपोर्ट में बताया कि ज़्यादातर केस जयपुर, बीकानेर, अजमेर और अलवर जिले से आ रहे हैं। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार 26 नवंबर तक राजस्थान में कुल दो सौ छियासी नए मरीज मिले हैं। इसमें से 180 हैं जो वैक्सीनेट हो चुके हैं, यानी कि उन्होंने दोनों डोज लगवा लिए हैं, दोनों टीके लगवा लिए हैं कोरोना के, लेकिन फिर भी दोस्तों उनमें संक्रमण पाया जा रहा है। 30 मरीज ऐसे मिले हैं जिनको एक ही डोज लगी है और इनमें भी ज़्यादातर मरीज वो हैं जो बिना लक्षण वाले हैं। सचिव वैभव गालरिया ने बताया कि इसके अलावा कोटा, गंगानगर, बारां, भीलवाड़ा में एक एक केस मिला है। बच्चों की स्थिति देखें तो ये पहले और दूसरी लहर में मिली संख्या के समान है। नवंबर में मिले सभी केस में 17% बच्चे हैं जिनकी उम्र 18 साल से कम है। तो दोस्तों ज़्यादातर जो इफेक्ट पड़ रहा है वो बच्चों पर ही पड़ रहा है। आप सभी को पता है कि जयपुर में बहुत ज़्यादा केस आए थे और उसके बाद में स्कूल भी 4 दिनों के लिए बंद कर दिए गए थे। आपको बता दें कि शहरी इलाकों में ज़्यादा खतरा बढ़ रहा है। और दोस्तों आपको बता दें कि कुछ ज़िले ऐसे हैं जहां पर अभी ये ज़िले सुरक्षित हैं। इन जिलों में बांसवाड़ा, भरतपुर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, चूरू, धौलपुर, डूंगरपुर, हनुमानगढ़, जालौर, झालावाड़, झुंझुनू, करौली, प्रतापगढ़, सवाई माधोपुर, सीकर, सिरोही और टोंक हैं। क्योंकि दोस्तों ये सेफ हैं, अभी तक यहाँ पर संक्रमण ना के बराबर फैल रहा है। और दोस्तों ये भी स्वाभाविक है कि जहाँ पर संक्रमण ज़्यादा है, जैसे कि मैंने आपको पहले दोस्तों ज़िले बताए थे और ये ज़िले थे दोस्तों, मैंने आपको जो ज़िले बताए थे जहां पर संक्रमण ज़्यादा फैल रहा है, उन ज़िलों में नागौर, अलवर, बीकानेर, जयपुर और अजमेर, ये 5 ज़िले हैं जहां पर स्थिति अभी भी गंभीर बनी हुई है। तो जहां पर ज़्यादा संक्रमण होता है और वहीं पर ही दोस्तों कुछ सख्ताई की जाती है और स्पेशल इन ज़िलों के लिए नई गाइडलाइन जल्द ही आने वाली है। तो दोस्तों हमारे चैनल पर सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाएगी, इसलिए अभी तक भी आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करिए, ताकि राजस्थान से जुड़ी कोई भी खबर आपसे छूटे नहीं। और दोस्तों आप राजस्थान के किस जिले से वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद।